हेलो गाइट्स यह मेरे पास सैंसंग एसिक्स प्लस है वो फर्फ या अनलोक खेली आया है आपने पास तबी हम फैक्टरी रिशिट सेलेक्ट करेंगे वॉल्यूम आप डाउन से और पावर बटन से सेलेक्ट करेंगे कि अधियर रिश्टाट होने के लिए थोड़ा टाइम लेगा झाल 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 गायज अभी स्टार्ट हो गया, अभी स्टार्ट पे क्लिक करते ज्यों करते करते हैं थ्यों करते हैं देखें गायज आये नेक्ष्ट नहीं हो रहा है, अभी वाइफाय कनेक्ट करते हैं झाल शे अचुन कि डिकी गाईशी वे मेल आईए मा पूच रा है विदूट मेला आईए आगे नहीं गाल गालेगे आभी हम पीसी में चलते आभी हम अनलोक टूल यूज़ करेंगे अनलोक टूल स्टार्ट होने के लिए थोड़ा टाइम लेता है एक पाच दस सेकेंड टाइम लेता हो कभी-कभी एक मेंड भी लगता है उसको चालो हने के लिए अभी लॉगिन कीजिए अभी लॉगिन हो गया है अभी सैमसंग पर क्लिक करेंगे मोबा Expectby मोबाल मोर्मल मोड में PC को चनेक करेंगे सैमसंग में क्लिक करने के बाद फंक्शन में क्लिक करना है और उसके बाद फरक流 करना है अब इतर दियो डायल करना है तो मोबाल में ब nei टमार्बाक, उसका यह ऐसे ही चालू रखना है अभी से विधर कंटिन्यू अभी मोबल में एक नुटिवीशन आएगा उसके उपर ओके करना है यह एजबी डबंग के पर्मिशन है देखिए गाइट्स फर्फी अनलॉक हो गया है अब भी स्टेट अप करके देखते हम देखिए गाइट्स फिनिश सेट अप हो गया है मोबल अनलॉक हो गया है गया इसे अनलॉकिंग वीडियो देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए आपको नेक्स्ट वीडियो कौनसा चाहिए मैं कमेंड में मुझे बता दीजिए आप सब झाल से वीडियो के लिएmot कीजिए अनी बतावी मीसा का coming उल सकते में गया सकते समयर मंगныхवाट्स